स्वागत और अभिनंदन आप सभी का दृष्टि की इस PCS सेगमेंट के अंदर। दोस्तों, आज आप और हम जो आमने सामने हुए हैं उसका मुख्य कारण है दोस्तों आज उत्तराखंड PCS के अंदर जो आपका सामान्य अध्ययन है, उसके जो पेपर है सामान्य अध्ययन का, उसके अंदर एक सेगमेंट है विज्ञान और प्रौद्योगिकी, सामान्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी, उसके सिलेबस को डिस्कस करने के लिए, जो कि प्रारंभिक परीक्षा का अलग होगा और मुख्य परीक्षा का अलग डिस्कशन होगा, उसके लिए हम आमने सामने हुए। तो दोस्तों, उत्तराखंड PCS जो है, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग, वह आपके सिविल सर्विसेज एग्जाम्स के अंदर जो सामान्य अध्ययन का आपका पेपर होता है, उसके अंदर सामान्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी सिलेबस को किस प्रकार से गठन किया है, उसके कौन-कौन से आयाम हैं, आपको पढ़ने के लिए कौन-कौन से जो चैप्टर मिलेंगे, उनके लिए हम एक दृष्टि जो है उसके ऊपर रखते हैं, जो कि आपके सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों प्रारंभिक परीक्षा Prelims एग्जाम्स सिलेबस जो है और वह विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए ही है, सामान्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए, ठीक है ना। तो सामान्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी जनरल साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर जो आपका सिलेबस रखा गया है उसको हम एक बार डिस्कस करते हैं कि वो क्या पूछ रहा है हमसे। भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी, यानी भारत के अंदर किस प्रकार से विज्ञान और प्रौद्योगिकी का जो विकास है उसके लिए वो बात करना चाह रहे हैं। Science and technology in India, इतिहास और योगदान, हिस्ट्री एंड कंट्रीब्यूशन, यानी क्या तो आज तक का इतिहास रहा है विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए और उसका अब तक क्या योगदान रहा है भारतीयों का इस विज्ञान और प्रौद्योगिकी के अंदर, है ना। तो इस चैप्टर के अंदर आपको कुछ वैज्ञानिक जो हैं भारत के, जो स्टार्टिंग से लेकर के अब तक, है ना, हाल ही रिसेंट तक जो काम किया गया है उनके द्वारा, और उनको हमने जानना है। एक और टॉपिक है दोस्तों जिसका नाम है समसामयिकी के अंदर, हालांकि टॉपिक आपका समसामयिकी का है, करंट अफेयर्स का, जो कि आपको लगातार पिछले एक साल जब आप एग्जाम देते हैं, जिस टाइम पे एग्जाम दे रहे हैं, उससे ठीक कम से कम एक साल पुराना जो आपका करंट अफेयर्स है उसके साथ विज्ञान जुड़ा हुआ है। और वो विज्ञान आपका किस किस चीजों से जुड़ा हुआ है, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सम्मान, कोई ऐसे प्राइजेस हैं जो विज्ञान को समर्पित हैं और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दिए जाते हैं, वह है पुरस्कार, खोज अन्वेषण यानी रिसर्च, विज्ञान कांग्रेस सम्मेलन, कितने विज्ञान कांग्रेस सम्मेलन हो चुके हैं।
या जो रिसेंट में हुआ है उसमें कोई विशेष बात वहां पर उठी हुई हो, या उसके विशेष संदर्भ में कुछ और नई अन्वेषण यानी कि रिसर्च हुई हो, या वहां पर कोई स्पेशल फीचर हो, उसके ऊपर प्रश्न आपका बन सकता है। सौर प्रौद्योगिकी यानी सोलर टेक्नोलॉजी, मानव कल्याण, स्वास्थ्य और औषध के लिए नई प्रौद्योगिकी यानी कि हेल्थ के लिए और आपके मेडिसिन के लिए, यानी कि जो भी आप मेडिसिन्स वगैरह यूज करते हैं उसके संदर्भ में आपकी नई प्रौद्योगिकी का अनुप्रयोग कौन-कौन सा यूज हुआ है वह आपको देखना है, और वह चीज आपको करंट अफेयर से जोड़ के पढ़नी पड़ेगी, ठीक है ना। ये किसी बुक्स में तो ऐसे तो है नहीं कि मान लो छपी छपाई मिल जाए, पुराना मिलेगा तो अच्छा रहेगा ये कि आप करंट की मैगजीन जो DRISHTI आपको उपलब्ध करवाती है और आप किसी न्यूज़पेपर को टारगेट करते हुए अपने इस नॉलेज को डे बाय डे अपडेट करिए, क्योंकि ये आपको डे बाय डे ही मिलेगा, जिसकी वजह से आपको, और जो DRISHTI की मैगजीन है मंथली करंट अफेयर्स की, वह आपको जो है पूरे पिछले एक महीने का पूरा निचोड़ जो है उसके अंदर देती है। उसमें बहुत, अ, सारे डेटास जो हैं आपके इन्हीं एस्पेक्ट्स पर आते हैं जो कि आपको बहुत हेल्पफुल रहेंगे, ठीक है। ये कुछ टॉपिक जो इसके अंदर एनवायरनमेंट का आ गया है उसको आप ज्योग्राफी में पढ़ेंगे, हालांकि वो लिखा साइंस में है, परंतु चूंकि हमारे ज्योग्राफी वाले कलीग्स जो हैं वो इन टॉपिक्स को करवाएंगे ज्योग्राफी में, तो ये चीज आपको वहां पर मिलेगी। जिसके अंदर सबसे पहला कौन, कौन, कौन सा आ गया है, पर्यावरणीय जागरूकता, प्राकृतिक जैव संसाधन इत्यादि। ये एक्चुअल में आपका एनवायरनमेंट और इकोलॉजी का पोर्शन है जो ज्योग्राफी में आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है दोस्तों। इंग्लिश की बात करें इसको, national international awards, prizes, discoveries, inventions, science congress conference, solar technology, application of new technology for human welfare, health and medicine, environmental awareness and natural bio resources, प्राकृतिक जैव संसाधन। तो ये चीजें जो आपको एक सेगमेंट के अंदर मिली है। हालांकि आयोग ने बहुत विस्तृत रूप से आपको सिलेबस दिया है, यानी आपकी विशेष चाहत जो है आयोग की वो विज्ञान के साथ बहुत जबरदस्त है। तो वो ये भी चाहते हैं कि उनका जो, अ, राज्य के अंदर काम करने वाला जो आपका कर्मचारी होगा, जैसे आप आगे चल करके वहां पे अधिकारी बनेंगे, तो वो चाहते हैं कि आप भी उनके साथ अवेयर रहें साइंस एंड टेक्नोलॉजी को, और होना भी चाहिए, क्योंकि वर्तमान समय में इस प्रकार के आयाम जो है एक सिविल सर्वेंट के साथ में जुड़े रहते हैं कि जो नीति बनाई जाएगी राज्य के द्वारा उसको कार्यान्वित करवाने का काम आपके ऊपर होगा, आपके कंधों पर होगा, मजबूत कंधों पर होगा। तो फिर ऐसी चीजों के साथ जुड़ाव जरूरी होता है विद्यार्थी का। फिर देखते हैं राज्य, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक अनुसंधान विषयक, यानी कि एक तो वो जुड़ा होना चाहिए राज्य से।
राष्ट्रीय देश की गतिविधियों के साथ अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक एवं अनुसंधान विषयक, यानी कि राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर जो वैज्ञानिक और रिसर्च विषयक अन्य संगठन है, जो इनके ऊपर रिसर्च कर रहे हो संगठन, या इनके ऊपर किसी प्रकार का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर कोई वैज्ञानिक कार्यवाही हुई है, यानी कि कोई ऐसी तकनीक जो इनके द्वारा ईजाद की गई है यहाँ पर, उन संगठनों को पढ़ना है। ये भी आपका ज्योग्राफी के अंदर, इकोनॉमी के अंदर ये पोर्शन रहता है, तो वह चीज भी आपको पढ़ना पड़ेगा। जैसे IUCN, ये आपका ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से है, जो रेड डेटा बुक को जारी करता है। WWF, IPCC, WHO, UNESCO आदि, ये सब आपको जो है ज्योग्राफी और कुछ पोर्शन हो सकता है इकोनॉमी के अंदर आपको मिले, बेसिकली ज्योग्राफी के अंदर मिलेगा आपको ये, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है आपका states, national, international, scientific and research related other organisation, IUCN, WWF, IPCC, WHO, UNESCO, ये सब चीजें जो हैं आपको किस चीज से जोड़ रही हैं, वो जोड़ रही हैं आपको वैज्ञानिक और अनुसंधान विषयक कुछ कार्य जो हैं वो विज्ञान पर आधारित हुए हैं या उनके आधार पर हैं वहां पर, तो उनको वो चाहता है कि आप यहां से पढ़िए। तो ये पोर्शन जो है फिर आपको एक बार ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से जाना पड़ेगा, है ना। सूचना प्रौद्योगिकी में यहाँ पर एक अच्छा टॉपिक स्टार्ट होता है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सूचना प्रौद्योगिकी और दैनिक जीवन में कंप्यूटरों का अनुप्रयोग। क्योंकि ये दोनों ही आपस में एक दूसरे के साथ कोरिलेटेड होते हैं, तो सूचना प्रौद्योगिकी और दैनिक जीवन में कंप्यूटर दोनों एक दूसरे के साथ में क्या है, जुड़े हुए हैं। तो information technology and application of computers in daily life, यानी सामान्य जीवन के अंदर हम सूचना प्रौद्योगिकी और कंप्यूटरों से क्या हम उसका यूज करते हैं, क्या समझते हैं, किस प्रकार ये हमारे लिए उपयोगी होते हैं, उसको यहाँ पर आपको आयोग ने कोर्स में डाला है। ई गवर्नेंस, सभी राजकीय गतिविधियां इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस के चलते हों, वह चीज जो है पारदर्शिता को या लोगों के लिए आ, सरकार के बीच में जो संबंध है वो बहुत पारदर्शी हो जाए, उसके लिए वो बहुत सुगम हो जाए और राज्य के जितने भी कार्यकलाप है सरकार के द्वारा किए जाने वाले, वह सब जनता के सम्मुख आपके इस प्रकार से आए कि जनता को उसके ऊपर पूरा भरोसा हो, उसको पूरा विश्वास हो और एक अच्छी सरकार के प्रति उनका जो है नजरिया एक अलग आयाम से उभरे। ये ई गवर्नेंस के साथ में आपके जुड़ा हुआ पोर्शन रहेगा। बेसिकली सूचना प्रौद्योगिकी काफी लंबा टॉपिक है, इसके साथ में कंप्यूटर जो इसी के साथ का जुड़ा हुआ हिस्सा है वह चीज। अब फिर एक बार जो एनवायरमेंट और इकोलॉजी का पोर्शन फिर विज्ञान में इन्होंने दे दिया है, तो सुदूर संवेदन की अवधारणा यानी कि कॉन्सेप्ट ऑफ रिमोट सेंसिंग, ठीक है, जीआईएस अनुप्रयोग है ना, जीआईएस अनुप्रयोग, मौसम पूर्वानुमान, स्प्रेडशीट का उपयोग और आधार आंकड़ों का अनुप्रयोग। ये जो येलो कलर की लाइनें हैं ये आपकी एनवायरमेंट और इकोलॉजी के अंदर कवर की जाएगी, ठीक है ना। तो ये वहां पर आपको देखना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है ना। Concept of remote sensing and GIS application, weather forecasting, साथ में application of spreadsheet and database application. ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट जो है आपका एनवायरमेंटल स्टडी से जुड़ा हुआ है। आप पर्यावरणीय विधियों के साथ में इसको ज्योग्राफी के अंदर पढ़ेंगे, राइट। फिर हमारे पास में ये आपका बेसिक फिजिक्स जो है उसके ऊपर आधारित किया गया है। कंप्यूटर, हालांकि फिजिक्स का ही पोर्शन, लेकिन कंप्यूटर को टेक्नोलॉजी में रखा जाता है तो वहां पर ज्यादा अच्छा ये अपना रोल प्ले करता है। तो कंप्यूटर और जागरूकता, कंप्यूटर विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जागरूकता यानी कि फिजिकल साइंस और अवेयरनेस, इसके अंदर आपको कंप्यूटर और सूचना प्रक्रमण के सिद्धांत बताए गए हैं। Fundamentals of computer and information processing, ये इसका इंग्लिश में वर्जन है। यानी कंप्यूटर के साथ सूचना जो है वह इंफॉर्मेशन किस प्रकार से प्रोसेस्ड होती है कंप्यूटर के सहायता से, यह इस टॉपिक के ऊपर जो आयोग ने आपको दिया गया है। मौलिक कंप्यूटर संगठन यानी कि कंप्यूटर के बेसिक कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन, यानी कंप्यूटर के जो आपके आधारभूत मौलिक संगठन है उसके बारे में। ये एक नया कॉन्सेप्ट है, बूलियन बीजगणित और लॉजिकल गेट्स, ये आपके इंपॉर्टेंट है। लॉजिकल गेट्स आपके कितने प्रकार के होते हैं, कैसा काम करते हैं, बूलियन एल्जेब्रा जो है कंप्यूटर के अंदर किस प्रकार से काम आते हैं, वह आपका इसके साथ में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। साथ में समस्या समाधान तकनीकें, यानी कंप्यूटर का ये जो पूरा बड़ा हिस्सा है इसके साथ में समस्या समाधान तकनीकें, कंप्यूटर की भाषाएं कितने प्रकार की होती हैं, कंप्यूटर की भाषाएं जैसे आपने पढ़ी होगी कि तीन प्रकार की होती है, मशीन भाषा और निम्न स्तरीय भाषा और उच्च स्तरीय भाषा, है ना। असेंबली भाषा जिसे निम्न स्तरीय भाषा भी कहते हैं, इनको आपस में चेंज करने के लिए भी बहुत से इक्विपमेंट्स होते हैं जिसको हम एक एक करके इसके साथ में देखेंगे। और एक्चुअल में वो इक्विपमेंट नहीं होकर के वो एक प्रकार के सॉफ्टवेयर है, है ना, वो आपके सॉफ्टवेयर है। व्यापारिक आंकड़ा प्रक्रमण, ठीक है, यानी कि बिजनेस डेटा प्रोसेसिंग किस प्रकार से कंप्यूटर करता है, आंकड़ा संप्रेषण, कंप्यूटर नेटवर्क, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि डेटा को कैसे आप आगे कम्युनिकेट करेंगे, उसको किस प्रकार से आगे भेजेंगे, वह है data communication and computer networks and security, computer network और सुरक्षा। यहाँ पर आपका कंप्यूटर से जुड़ा हुआ ही सेगमेंट चल रहा है, यानी कंप्यूटर के ऊपर उत्तराखंड PCS को काफी विश्वास है और होना भी चाहिए। तो कंप्यूटर जो है दैनिक जीवन में बहुत सारे यूजफुलनेस के साथ में होता है और ये सरकार के साथ में और जनता के साथ में जुड़ने का एक बहुत महत्वपूर्ण टूल भी है। ठीक है, इंटरनेट और मल्टीमीडिया, इंटरनेट की पूरी उपादेयता क्या होता है, क्या नहीं होता है, मल्टीमीडिया क्या है, मल्टीमीडिया जो है उसके अनुप्रयोग और उनके उपयोगों के बारे में आपको बताया गया है कि भाई यहाँ पर आपको ये पूछा जाएगा आयोग के द्वारा। एक नई टेक्नोलॉजी के साथ में चीज जुड़ी हुई है जिसका नाम है क्लाउड कंप्यूटिंग। क्लाउड कंप्यूटिंग का मतलब होता है कि एक ऐसा स्पेस जहां पर डेटा आप स्टोर कर सकते हो, ले सकते हो, दे सकते हो, लेकिन वो कंप्यूटर से बाहर है और कहाँ है हम नहीं जानते, लेकिन इसको कुछ कंपनियां जो है आपको मुफ्त में भी कुछ सीमा तक उपलब्ध करवाती है और फिर उसके बाद में आपको चार्ज देने पड़ते हैं उसके पर मंथ या पर एनम, उस किसी भी प्रकार से हो सकते हैं। ये पीसी का अनुप्रयोग, पर्सनल कंप्यूटर का अनुप्रयोग जो है वो कैसे होगा पीसी का। सॉफ्टवेयर पैकेजेस, सॉफ्टवेयर के पैकेजेस क्या हैं, साइबर अधिनियम के मूलभूत तत्व, जो साइबर सिक्योरिटी है उसके लिए कौन-कौन से मूलभूत तत्व बनाए गए हैं उनको यहाँ पर आपको पूछा जा सकता है। अगर इंग्लिश की बात करें हम, fundamentals of computer and information processing, basic computer organisation, Boolean algebra, logical gates, problem solving techniques and computer language. Computer language के ऊपर काफी बार प्रश्न भी बनते हैं दोस्तों, ठीक है। Business data processing, data communication and computer networks and security, यानी सिक्योरिटी वाला पोर्शन भी काफी तगड़ा है इसके अंदर। यूज ऑफ इंटरनेट, इंटरनेट जो हम डेली यूज करते हैं उसके बारे में, एंड मल्टीमीडिया एप्लीकेशंस, जो मल्टीमीडिया एप्लीकेशंस हम फोन में, लैपटॉप में या किसी भी आईटीसी के उपकरण के साथ जब हम जुड़ते हैं तो उसमें जो यूज करते हैं उसके बारे में यहाँ पर जानकारी आपको प्राप्त करनी है। क्लाउड कंप्यूटिंग, ये अभी वर्तमान में सबसे इंपॉर्टेंट चलने वाली लेटेस्ट टेक्नोलॉजी में से है आपका cloud computing. Application of PC, personal computer के एप्लीकेशंस क्या है, software packages and business of cyber laws, basics of cyber law. Cyber law के जो बेसिक जो लॉ है, नियम है, वह है आपके साइबर अधिनियम के मूलभूत तत्व जो है उसके बारे में जानकारी यहाँ पर आपको प्राप्त करनी है। ये एक भौतिक विज्ञान और जागरूकता से जुड़ा हुआ सेगमेंट था जो कि आयोग ने आपको विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए Prelims के साथ में जोड़ा है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला सेगमेंट आता है इसका, केमिस्ट्री को जोड़ करके बनाया गया है आपका, पदार्थ और इसकी अवस्थाएं। मैटर जो है आपका और उसकी जो स्टेजेस हैं, स्टेजेस ऑफ मैटर, या उसको देखना है आपको। पदार्थ की अवस्थाएं कितनी होती हैं, कितनी होती हैं वैसे अभी आपके जहन में होगा कि तीन होती हैं, कोई बताएगा चार होती हैं, पांच, ये अभी तक इक्कीस हैं इस वक्त, आज के टाइम में इक्कीस हैं, लेकिन पांच आपकी एनसीईआरटी तक आती है तो उसको पांच तक हम देखेंगे। छठी का नाम मैं आपको सिर्फ लिखवाऊंगा, वो होती क्या है, किसने बनाई, कैसे, वो है देखेंगे, लेकिन पांच तक मैं आपको लिखवाऊंगा, है ना। अम्ल, क्षार और लवण, ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और लगभग लगभग सभी आयोगों ने इसको रखा है। इसके साथ ही आपका पीएच लेवल जो है, पीएच स्केल जो है, वो भी आपका पूछा जाता है। तत्वों का उद्गम और वितरण, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर पीरियोडिक टेबल को जो है शुमार रखा गया है आपका, आवर्त सारणी को देखा गया है, उनका वितरण और उसका उद्भव, उद्गम, ठीक है ना, और वितरण के साथ देखना है। भारी और हल्का पानी, डी टू ओ ड्यूटेरियम ऑक्साइड, हल्का पानी, सघन पानी, शुद्धिकरण, बैटरियां, ईंधन सेल, विनाशन। देखो ये बड़े हिंदी के शब्द बड़े खतरनाक होते हैं और यहां पर आप देखो तो कोरोजन आएगा इसका, है ना, क्या आएगा, कोरोजन, संक्षारण भी कहते हैं इसको। और फिर इसका कैसे इलाज किया जाता है, गैल्वनाइजेशन वगैरह है, ग्रीसिंग वगैरह, पेंट है, वो सब इसके साथ में देखा जाएगा, ठीक है ना। विखंडन और संलयन, अब इसके सामने एक चीज लगाना वो भूल गए हैं, ये नाभिकीय विखंडन है और नाभिकीय संलयन है ना, पटाखा थोड़ी फोड़ना है यहाँ पर, है ना। तो वो सब क्या है आपका, नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन के साथ काम कर रहे हैं। समानता के तत्व, समानता के तत्व जो है आपको इस प्रकार से पूछा गया है कि यहाँ पर एलिमेंट ऑफ सिमेट्री, सिमेट्री वाले एलिमेंट्स कौन कौन से हो सकते हैं। ये केमिस्ट्री के अंदर दो प्रकार से आपको पूछे जा सकते हैं। एक तो समस्थानिक है, समभारिक है, है समन्यूट्रॉनिक है, है ना, आइसोडाइफर है, इन चीजों को पूछते हैं। तो ये चीजें जो है ना एक साथ बना करके आयोग ने आपको दे दी है, तो वो कौन है क्या है वो आपको एलिमेंट्स ऑफ सिमेट्री के साथ में पूछा गया है। साथ में पॉलीमर्स, ये काफी इंपॉर्टेंट है और लगभग ये आजकल वर्तमान में सबसे ज्यादा उपयोग में लिया जाने वाला टॉपिक है। कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, न्यूक्लिक अम्ल डीएनए है ना, और आरएनए दोनों हो सकते हैं यहाँ पर। लिपिड्स, हार्मोन, विटामिन, यानी ये कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, लिपिड्स, विटामिन्स और हार्मोन्स, ये फूड केमिस्ट्री का हिस्सा है, है ना। भोजन, पोषण, पोषक तत्व, इस प्रकार का जो टॉपिक हम आमतौर पर देखते हैं वो यही है, जो खुला खुला इन्होंने दे दिया है कि यही पढ़ गया ये।
औषध और स्वास्थ्य देखभाल यानी कि मेडिसिन और आपका जो हेल्थ केयर है उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि इस समय कोविड का जो दौर चल रहा है इसके अंदर ये टॉपिक काफ़ी उभर के सामने आने वाला है। कौन-कौन से रोग हैं यहाँ पर, वो रोग और उनकी दवाइयों के साथ जोड़ना चाहता है आपको। डाइज जो कलर्स होते हैं, है ना, डाइज यानी कपड़े रंगने के लिए, बाल रंगने के लिए और भी चीज़ों को चीज़ों को फाइबर्स को रंगने के लिए काम में आते हैं, वो डाइज होती हैं। कॉस्मेटिक्स, कुछ प्रसाधन सामग्रियां हो सकती हैं, है ना, वह है। खाद्य रसायन विज्ञान, इसको अलग से इन्होंने खाद्य रसायन विज्ञान जो डाल दिया ना, फूड केमिस्ट्री, यहाँ पर देखिए ये अलग नहीं है, इसी के साथ जुड़ा हुआ। ये carbohydrates, protein, lipids, vitamins, minerals, roughages और पानी, ये सब मिलकर के क्या है, फूड केमिस्ट्री का निर्माण करते हैं, राइट। तो ये सब कुछ चीजें जो है, matter and its stages, acid base and salt जो इंग्लिश का इसका वर्जन है, origin and distribution of the elements, hard and soft water, ये कॉन्सेप्ट बड़ा तगड़ा है। ये यहां पर बड़ा देखो अलग से देख रहा है, यहाँ पर जो सघन पानी हैवी वाटर, जबकि ये आपका भारी पानी है, और हार्ड वाटर सॉफ्ट वाटर इंग्लिश में और हिंदी में बड़ा सा अलग अलग क्राइटेरिया आ जाता है। अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो भारी और हल्का पानी, भारी पानी, भारी पानी गुरु पानी, ड्यूटेरियम ऑक्साइड आ गया, लेकिन यहाँ कॉन्सेप्ट इंग्लिश में बदल दिया hard and soft water. Hard water कौन सा होता है, उसमें कौन से आयन पाए जाते हैं और उसको सॉफ्ट करने के लिए क्या क्या विधियां अपनाई जाती है, वह चीज आ गया है। और जो यहाँ पर उसने सघन पानी बोला था वो हैवी वाटर आ गया, गुरु जल, ये आपका ड्यूटेरियम ऑक्साइड के साथ। तो ये हिंदी और इंग्लिश के अंदर थोड़ा सा जो अंतराल उपस्थित होता है, जो उभरता है, वह विद्यार्थी के लिए कई बार बड़ा दुखदायक हो जाता है। इसलिए इंग्लिश वाले वर्जन को भी आप लगातार साथ में देखते रहिए। हैवी वाटर प्यूरिफिकेशन यानी कि शुद्धिकरण, बैटरीज, फ्यूल सेल और कोरोजन जो मैं आपको बता चुका हूं, संक्षारण जिसे बोलते हैं, विनाशन, न्यूक्लियर फ्यूज यहां पर सही लिखा है देखो, और यहां पर क्या लिखा है, केवल विखंडन और संलयन, जबकि न्यूक्लियर फिजन एंड फ्यूजन ये बिल्कुल सही लिखा हो। आगे न्यूक्लियर लगाना बहुत जरूरी है। Elements of symmetry, polymers, carbohydrates, proteins, nucleic acids, lipid, hormone, vitamin, medicine and health care, dyes, cosmetics, food chemistry, ये वो सारा इसका इंग्लिश का वर्जन है जो हमने वहां पर हिंदी में पढ़ने का प्रयास किया है, राइट। बढ़ते हैं आगे, हमारे पास में मैकेनिक्स आ गई है, यांत्रिकी, मैकेनिक्स यानी यांत्रिकी, फिजिक्स के कुछ बेसिक फंडामेंटल्स जो नियम काम करते हैं वो यांत्रिकी के साथ में करते हैं। पदार्थ का सामान्य विशेषताएं, पदार्थ की जनरल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर, पदार्थ की विशेषताएं क्या होती हैं, वो फिजिकल भी हो सकती है, केमिकल भी हो सकती है, वो आपकी, वो यहाँ पर आपकी रखी गई है। विशेषताएं क्या है, तरंग गति, यानी यहाँ पर आपको एक ही टॉपिक है ये आपका, जिसको हम बोलते हैं वेव्स, जिसमें दो तरह की आपको तरंगे मिलती हैं, यांत्रिक तरंगे और अयांत्रिक तरंगे, है ना। और जो अयांत्रिक तरंगे हैं तो उसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगे कहा जाता है, जो कि यहाँ पर आपका दिया गया है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ठीक है। इन सब की चाल प्रकाश के बराबर होती है, तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, ठीक है। और साथ ही साथ उसने दिया हुआ है ऊष्मा और प्रकाश। ये जो प्रकाश है दोस्तों, ये आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है और ऊष्मा भी आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। ध्यान रखिएगा, ऊष्मा अपने आप एक टॉपिक भी है और ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, वह ऊष्मा जो है वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है। ऊष्मा संचरण की विधियों के अंदर एक हमारे पास विकिरण आता है, तो विकिरण जो है ऊष्मा की श्रेणी में आता है और ये आपका एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की तरह काम करता है। तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से ये इसकी गति भी है, ठीक है। साथ में चुंबकत्व, मैग्नेटिज्म, विद्युत यानी कि इलेक्ट्रिक करंट, पूरा टॉपिक है इसके ऊपर। परमाणु और नाभिकीय भौतिकी, परमाणु और नाभिकीय भौतिकी के बारे में आपको, यानी परमाणु संरचना क्या है और नाभिक के साथ में प्रोटॉन, न्यूट्रॉन है ना, वो आपको देखने हैं और साथ में इलेक्ट्रॉन की भी व्याख्या करेंगे हम। खगोल विधा विद्या, खगोल विद्या और अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी यानी एस्ट्रोनॉमी और स्पेस फिजिक्स, यानी इसके ऊपर आपको जितने भी उपग्रह से संबंधित जानकारियां होती हैं या पृथ्वी की कक्षाएं होती हैं उसके साथ जुड़ करके काम करना पड़ेगा। हीट, लाइट जो कि यहाँ पर था, magnetism, electricity, atomic and nuclear physics, और यहाँ ऊपर आपको mechanics, general properties of matter, wave motion, sound and electromagnetic waves, ये आपको पूछा गया। साथ ही साथ उसने आपको एक्सरे के लिए भी कहा है और सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी के बारे में भी कहा है। ये इलेक्ट्रॉनिक्स वाला पोर्शन जो है वो यहाँ आ जाता है सेमीकंडक्टर वालों में, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉनिक्स का पोर्शन। तो ये ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि फिजिक्स के आपके जगह जगह से उठाए हुए टॉपिक जो एक साथ आपको कंपाइल करके दिए गए हैं और इसी के आधार पर आयोग आपसे प्रश्न भी पूछेगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं इसके साथ। जीवन विज्ञान यानी लाइफ साइंस, यहाँ हम ज़्यादा नहीं तो कम से कम बायोलॉजी की शाखाओं के साथ जोड़ के हम इसको देख सकते हैं। तो लाइफ साइंस की जो है वो क्या शाखाएं हैं, है ना, बॉटनी है, जूलॉजी है, जेनेटिक्स, इंजीनियरिंग, वो सब कुछ इसके साथ में जुड़ता है आपका। और उनका योगदान, प्राकृतिक संसाधन, उनका प्रबंधन, ये हमारा ज्योग्राफी वाला हिस्सा स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा उसी सेगमेंट को देखना पड़ेगा, प्राकृतिक संसाधन और उनका प्रबंधन, जैव विविधता, यहाँ तक का जो है आपका ज्योग्राफी के हिस्से को ही देखेंगे हम। कुछ यहाँ पर और भी है, भूमंडलीय उष्णता, जलवायु परिवर्तन, पशुपालन, पादप और मानव कल्याण, ये भी आपका ज्योग्राफी का हिस्सा है जो एनवायरनमेंट इकोलॉजी से जुड़ा होता है, जो हमारे कलीग आपको पढ़ाएंगे।
हमारे पास वापस वही चीज आ जाती है कि सूक्ष्म प्रौद्योगिकी, माइक्रोबायोलॉजी और उसकी टेक्नोलॉजी, यानी माइक्रो टेक्नोलॉजी के अंदर आप किस प्रकार से जाते हैं, जैव उत्पाद बायो प्रोडक्ट्स क्या है, टीके क्या हैं, प्रतिरक्षण क्या है, ये दोनों टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है। स्वास्थ्य देखभाल मतलब इसमें कुछ डिजीज जो है आपकी वह आएंगी, बीमारियां, रोग, है ना। हालांकि आगे पीछे भी हैं ये, तो मैं उन सबको एक साथ बना करके जब पढ़ाने की हमारी बारी आएगी हम उसको एक साथ बना करके और हम देखेंगे कि किस प्रकार से टॉपिक दूसरे से जुड़ा हुआ। बायोटेक्नोलॉजी है आपकी, जैव प्रौद्योगिकी, इसके अंदर डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है, आपका स्टेम सेल टेक्नोलॉजी है, three parents in vitro fertilization है, इस प्रकार की तकनीकें जो है यहाँ पर आपको दिखाई जाएंगी, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज है आनुवांशिक रूप से आधारित जीव आधा, यानी कि आनुवांशिक रूप से आशोधित जीवधारी। ये हिंदी के शब्द बड़े थोड़े खतरनाक हैं, तो यहाँ हम इंग्लिश में देख लेंगे इसको कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कहते हैं इसको, है ना, जीएमओ इंग्लिश में बोलते हैं जीएमओ, जेनेटिक मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर तो ये हमारा कंप्लीट हो जाता है, और जो ज्योग्राफी वाला पोर्शन जो है उसको हम वहां पर देखते हैं, natural resources management, natural resources management, biodiversity, ठीक है, ये वाला है। और यहाँ पर global warming, climate change, livestock breeding, plants and human welfare, ये आपके एनवायरनमेंट और इकोलॉजी वाले टॉपिक्स के अंदर ज्योग्राफी में पढ़ाए जाएंगे। ये चीज़ें हमारे पास इंग्लिश में बचती हैं, जो कि आपकी लाइफ साइंस की ब्रांचेस क्या हैं, लाइफ साइंस की ब्रांचेस क्या है, उनका कंट्रीब्यूशन क्या है, बायोटेक्नोलॉजी क्या है, नैनो टेक्नोलॉजी क्या है। नैनो टेक्नोलॉजी यहाँ पर कहाँ थी, यहाँ पर नैनो टेक्नोलॉजी आई ही नहीं है हिंदी के अंदर, यहाँ आपको दे रखी है नैनोटेक, तो नैनोटेक पढ़ाएंगे आपको उसको। Bio products, vaccine, immunization, health care और जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, इन सबको आपको थोड़ा सा बेसिक नॉलेज आपको होना चाहिए, क्योंकि जब आयोग ने बड़ा सिलेबस दिया है आपको तो उस समय वो चाहता है कि आपको बेसिक नॉलेज होनी है, डेप्थ नॉलेज नहीं, एक बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, जिसकी वजह से आप एक कॉमन प्रश्न को एक सामान्य की तरह, इसमें विशेषज्ञ की आवश्यकता नहीं, सामान्य की तरह आप इन विशेष बातों को सॉल्व कर जाएं। यह आयोग की मूल अवधारणा है जो आपको लेकर के साथ में वैज्ञानिक परिभाषिक शब्दावली इसको भी दिया गया है दोस्तों। तो कुछ साइंटिफिक टर्मिनोलॉजी होती है जिसके ऊपर ये काम किया जाता है कि ये क्या है क्या नहीं है। कुछ शब्दावलियों को जो है करंट में डेली लाइफ में भी हम देखते हैं और यहाँ पर भी वो आपसे पूछा जा सकता है, तो इसको भी थोड़ा सा जहन में रखिए आप। फिर हमारे पास में आता है ये Prelims का जो आपका सिलेबस था दोस्तों, जो आपका उत्तराखंड PCS के द्वारा आयोजित परीक्षाओं के लिए बनाया गया था, उसको मैंने आपको एक आधार मूलभूत रेखा को बताने का प्रयास किया है और इसी के आधार पर ही हम अपनी क्लासेस को स्टार्ट करेंगे। और जहां जहां बिखराव है आयोग ने दिया है जो, उस बिखराव को जोड़ते हुए हम एक टॉपिक में आने वाली सारी बातों को एक ही लय में रख करके उसका अध्ययन करेंगे ताकि आपको आसानी हो, उस सुविधापूर्ण अध्ययन के लिए आपके पास एक रूपरेखा आ जाए। तो इसके साथ इस क्लास को आज हम यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you, bye bye.